नमस्कार, ग्लूकोमा या काला मोतियाबिंद क्या होता है, इस विषय में चर्चा करेंगे। ग्लूकोमा आंखों में होने वाली एक जटिल समस्या है जो आंखों के ऑप्टिकल नर्व पर अधिक प्रभाव पड़ने के कारण होता है। यह प्रभाव ऑप्टिकल नर्व को नुकसान पहुंचाता है। ऑप्टिकल नर्व वह होती है जो आंखों के संदेश को दिमाग तक ले जाने का कार्य करती है। आंखों के सामने वाले हिस्से में एक द्रव्य पाया जाता है जो हमारी आंखों को पोषण प्रदान करता है। ये सफ़ेद द्रव्य अधिक मात्रा में बनने लगता है तथा लगातार आंखों से बाहर आता है। इस अवस्था में आंखों पर अधिक प्रभाव पड़ता है, जिससे आंखों की रोशनी धीरे-धीरे प्रभावित होने लगती है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार हर साल 6 मार्च से 12 मार्च तक विश्व ग्लूकोमा दिवस मनाया जाता है, जो पूरे विश्व में एक साथ मनाया जाता है। क्रोनिक ग्लूकोमा को प्राइमरी ग्लूकोमा भी कहते हैं। इस अवस्था में आंखों में पाया जाने वाला तरल सूखने लगता है, जिसके कारण आंखों के कैनाल ब्लॉक होने लगते हैं और ऑप्टिकल नर्व पर प्रभाव पड़ जाता है। यह ग्लूकोमा का सबसे कॉमन प्रकार है जो कभी भी किसी भी व्यक्ति को हो सकता है। जन्मजात ग्लूकोमा, जन्मजात ग्लूकोमा से पैदा होने वाले बच्चों में उनकी आंख के कोण में एक दोष होता है जो सामान्य द्रव जल निकासी को धीमा कर देता है या रोक देता है। जन्मजात ग्लूकोमा आमतौर पर लक्षणों के साथ पाया जाता है, जैसे क्लाउडी आइज, प्रकाश की संवेदनशीलता। जन्मजात ग्लूकोमा खास करके बच्चों में किसी भी बच्चे को मिल सकता है। एक्यूट ग्लूकोमा, एक्यूट की गंभीरता को देखते हुए इस अवस्था में आंखों को पोषण देने वाला सफ़ेद द्रव्य जो होता है वो बनना बंद हो जाता है और आंखों में धुंधला दिखाई देने लगता है या आंखों में दिखाई देना बंद हो जाता है। इस अवस्था में लक्षण जैसे चक्कर आना, सर में दर्द, आंखों का फूलना आदि होने लगता है। सेकेंडरी ग्लूकोमा जो होता है यह ग्लूकोमा की सेकेंडरी अवस्था है। इस अवस्था में ग्लूकोमा आंखों में घाव या सर्जरी या ट्यूमर के कारण होता है। आंखों में गंभीर संक्रमण के कारण भी ये हो सकता है। नॉर्मल टेंशन ग्लूकोमा, इसके अतिरिक्त सामान्य तनाव के कारण भी ग्लूकोमा होने का खतरा हो सकता है, क्योंकि अधिक तनाव की अवस्था में आंखों पर अधिक प्रभाव पड़ता है, जिससे हमारी आंखों की ऑप्टिकल नर्व कमज़ोर हो जाती है। ग्लूकोमा आमतौर पर किसी भी उम्र में हो सकता है। बच्चों में ग्लूकोमा अधिकतर अनुवांशिक के कारण होता है या कुछ बच्चों में ग्लूकोमा जन्मजात भी हो सकता है। जो ग्लूकोमा ग्लूकोमा का सबसे आम प्रकार प्राथमिक ओपन एंगल ग्लूकोमा होता है। काला मोतियाबिंद होने पर धीरे-धीरे दृष्टि हानि को छोड़कर इसमें कोई विशेष संकेत या लक्षण नहीं दिखाई देते। इसी कारण ये बहुत महत्वपूर्ण होता है कि आप सालाना आँख की जांच कराएं ताकि आपको नेत्र संबंधित कोई बीमारी न हो, खास करके ग्लूकोमा न हो। ग्लूकोमा के यदि लक्षणों की बात करें तो आँख की रोशनी कम होना, आँख में दर्द होना और उनका लाल होना, सर में दर्द होना या आँखों में सूजन आना।
जी मचलाना या बिना किन्हीं किसी कारण की उल्टी होना, आंखों में धुंधलापन छाना, रोशनी के चारों ओर रंग बिरंगे छल्ले दिखाई देना, आंखों में सूखापन महसूस होना, अचानक से कम दिखाई देना, ग्लूकोमा, बीपी तथा शुगर और हार्ट की बीमारी की अवस्था में अधिक देखा जाता है। ग्लूकोमा के जो यदि कारण में यदि हम देखा जाए तो ग्लूकोमा आमतौर पर आंखों में ऑप्टिकल नर्व पर दबाव बढ़ने के कारण होता है। ग्लूकोमा मुख्यतः आंखों में घाव या किसी तरह की सर्जरी के कारण होता है। ट्यूमर के कारण भी आंखों में ग्लूकोमा हो सकता है। आ, आपकी आंखों में अवरोध या प्रतिबद्ध प्रतिबंध जल द्रव्य निकासी के कारण भी हो सकता है। आपके ऑप्टिकल तंत्रिका में खराब या कम रक्त प्रवाह के कारण भी हो सकता है। उच्च रक्त रक्तचाप या व्यक्ति तथा शुगर की अवस्था में भी या जिसको शुगर है उसको भी ग्लूकोमा हो सकता है। किसको ज़्यादा खतरा है? यदि देखा जाए तो एज जो होती है साठ साल के बाद उस साल से अधिक लोगों में ग्लूकोमा का खतरा ज़्यादा होता है और ग्लूकोमा का खतरा हर साल उम्र के साथ थोड़ा बढ़ता है। कुछ खास परिस्थितियों में काला मोतियाबिंद ग्लूकोमा की वृद्धि 40 वर्ष की उम्र में शुरू हो जाता है। आँख की समस्याओं में पुरानी आँख की सूजन, पतली कॉर्निया आपकी आँख में दबाव बढ़ा देता है। आपकी आंखों में शारीरिक चोट या आघात जैसे किसी द्वारा आपको आँख में चोट लगा चोट मारी गई थी या कभी चोट लगी थी तो ग्लूकोमा हो सकता है। परिवार के इतिहास की बात करें तो कुछ प्रकार के ग्लूकोमा परिवार में चल सकते हैं। अगर आपके माता पिता या दादाजी के पास ओपन एंगल ग्लूकोमा है तो आपको भी हो सकता है। मेडिकल हिस्ट्री में मधुमेह वाले लोगों में और उच्च रक्तचाप वाले पेशेंट में ज़्यादा ग्लूकोमा देखने को मिलता है, ज़्यादा जोखिम होता है। ग्लूकोमा की जांच किन किन पद्धति से होती है? तो सबसे पहले टोनोमेट्री होती है, पैचीमेट्री होती है, पेरीमेट्री होती है और ऑप्टिकल नर्व की कंडीशन की जांच करने वाली ओसीटी होती है। आँख में कम दबाव के लिए आपका डॉक्टर आँखों के ड्रॉप्स, लेजर सर्जरी या माइक्रो सर्जरी का उपयोग कर सकता है। ग्लूकोमा के शुरुआती लक्षण को पहचान पहचाना नहीं जा सकता, परंतु कुछ शुरुआती लक्षण जैसे आँख की रोशनी कम होना, आँखों के चश्मे का नंबर बार बार बदलना, आँख से बार बार पानी आना, ये कारण, ये लक्षण हो सकते हैं। लेजर थेरेपी ग्लूकोमा की गंभीरता को देखते हुए डॉक्टर लेजर थेरेपी द्वारा उपचार की सलाह देता है। लेजर थेरेपी सबसे सरल और कम समय में किए जाने वाला उपचार है। लेजर थेरेपी से आंखों को सूत्र किया जाता है। लेजर के माध्यम से आंख के ऑप्टिकल नर्व को पुनः अपनी अवस्था में लाया जा सकता है। एक लेजर बीम का उपयोग छिद्रित जल निकासी नलियों को खोलने के लिए किया जाता है और यह आँख के अतिरिक्त पानी को बाहर निकालने का कार्य करता है और साथ ही आँख की ओपी जो इंट्राओकुलर प्रेशर होता है उसको कम करता है। यह थेरेपी पचहत्तर परसेंट ग्लूकोमा के इलाज का कारगर है।
यह लेजर आँखों के आइरिस को खोलने का काम करता है। यदि जो हम पेरिफेरी आइरिडोटॉमी की बात करें, जिससे आँख के पीछे का हिस्सा पुनः कार्य करने लगता है। सर्जरी होने के बाद आँख को नियमित देखभाल, आँख को धूल मिट्टी से बचाना, आँख को मसलना, इन सब चीज़ों से बचाना पड़ता है। संतुलित आहार बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपको ग्लूकोमा है, ग्लूकोमा की सर्जरी हो गई है तो एंटीऑक्सीडेंट विटामिन्स से भरपूर हरी साग सब्जियों से भरपूर भोजन करना चाहिए। ग्लूकोमा को रोका तो नहीं जा सकता, पर ग्लूकोमा के लक्षण जानकर सही समय पर उपचार किया जा सकता है। साथ ही हम अपनी आँखों को नियमित देखभाल व आँखों के नियमित जांच करा करके ग्लूकोमा से बच सकते हैं। डॉक्टर द्वारा दिए गए ट्रीटमेंट को समय के साथ पूरा करना, आँखों में किसी तरह का घाव होने पर या सर्जरी की अवस्था में आँखों की सफाई कर संक्रमण को फैलने से रोकें। साथ ही हमें अपनी आँखों के लिए कुछ नियमित व्यायाम भी करने चाहिए, जिससे हम अपने आँखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं। नमस्कार।